हेलो स्टूडेंट्स, मैं आशुतोष मिश्रा आपका ANKURAN INSTITUTE में फिर से स्वागत करता हूं। आज जो अपना टॉपिक है वो है अम्ल एवं क्षार से जुड़ी अवधारणाएं। क्या-क्या अवधारणाएं हैं, क्या था अवधारणा देखने से पहले अपन देख लेते हैं अम्ल और क्षार होते क्या हैं। देखिए, अपन अपने दैनिक जीवन में सुबह उठते ही अपन कई प्रकार के अम्ल और क्षारों से घिर जाते हैं। केमिस्ट्री पढ़ने का वही मज़ा है। केमिस्ट्री क्या है, अपने चारों तरफ है। कुछ भी आप उठा के देखेंगे, सुबह उठे ब्रश करने गए, वो भी अम्ल, टूथपेस्ट जो है वो भी अपना अम्ल या क्षार में से एक है, वो क्षार होता है। ठीक है, दूध पिए अम्ल होता है, अपन देखे थे पीएच में हल्का सा एसिडिक होता है। ठीक, तो अपन विभिन्न अम्ल, साबुन लगाए क्षार होता है, कपड़े धोए क्षार है, सेव खाने गए, नींबू खाए, संतरा खाए, कुछ भी खाए, कुछ ना कुछ अम्ल या क्षार में से कुछ होता है। तो अपन देख लेते हैं अम्ल और क्षार होते क्या हैं। अम्ल और क्षार, फिर इससे जुड़ी अवधारणाएं देखेंगे कि क्या-क्या अवधारणाएं हैं अम्ल और क्षार की। ठीक, अम्ल सबको पता है, स्वाद में जो इनका जलीय विलयन होता है, एक्वस सॉल्यूशन जो होता है अम्लों का, वो क्या होता है, खट्टा होता है, खट्टा, स्वाद में खट्टा होता है। क्षार क्या होते हैं स्वाद में, इनके जो जलीय विलयन होते हैं वो क्या होते हैं, कड़वे होते हैं, कड़वा होता है, कड़वा होता है टेस्ट में। ठीक, पीएच अपन पिछले क्लास में देखे थे, पीएच जीरो से सात के बीच में होता है, इनका सात से चौदह के बीच में होता है। ठीक, तो ये होते हैं अपने अम्ल और क्षार। अब देखते हैं इनसे जुड़ी हुई कुछ अवधारणाएं। क्या क्या अवधारणाएं, तीन अवधारणाएं हैं। तो पहली अवधारणा क्या है इसकी, आर्हीनियस साहब ने जो दी थी, आर्हीनियस की धारणा क्या बोलती है ये अपन आगे देखेंगे। ब्रॉन्स्टेड और लॉरी साहब दो अलग-अलग साइंटिस्ट थे, ब्रॉन्स्टेड और लॉरी। इनकी थ्योरी क्या बोलती है कि क्या होते हैं अम्ल, क्या होते हैं क्षार। फिर अपन देखेंगे लुईस साहब, लुईस, लुईस की अवधारणा, लुईस कॉन्सेप्ट क्या है अम्ल और क्षारों का। तो अपन चालू करते हैं सबसे पहले आर्हीनियस साहब से। आर्हीनियस साहब क्या कहते हैं, आर्हीनियस साहब क्या कहते हैं, अम्ल वह पदार्थ हैं, अम्ल वह पदार्थ हैं जो जल में घुलकर, जल में घुलकर H plus ion देते हैं। ठीक, मतलब जल में घुलकर H plus ion देते हैं। अठारह सौ चौंसठ में सॉरी अठारह सौ चौरासी में आर्हीनियस द्वारा आयनिक सिद्धांत के आधार पर अम्ल और क्षार की व्याख्या प्रस्तुत की गई थी। क्या है? अम्ल वे हैं जो जलीय विलयन में आयनित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं, H plus ion देते हैं या हाइड्रोनियम आयन देते हैं। हाइड्रोनियम क्यों? क्योंकि H plus अकेले नहीं रहना चाहता, ये इतना क्रियाशील होता है कि जैसे ये H plus और OH में टूटता है, पानी के साथ फिर जुड़कर ये H3O plus बना लेता है। तो ये अकेले नहीं रहना चाहता, ये पानी के साथ तुरंत जुड़ जाता है, अत्यंत क्रियाशील होता है। बेचारे के पास इलेक्ट्रॉन तो है नहीं, एक प्रोटॉन है, कहता है ले लो वो भी ले लो, सब कुछ तो ले लिए मेरे से, इलेक्ट्रॉन छुड़ा लिए, एक प्रोटॉन है वो भी ले लो, तो पानी ले लेता है उससे और अपने साथ जोड़ लेता है। तो <clears throat> ये होता है। तो अम्ल क्या है? आर्हेनियस साहब के अनुसार अम्ल क्या होते हैं? अम्ल वे हैं जो H plus ion दे, किसमें? जलीय सॉल्यूशन में, जलीय सॉल्यूशन में घुलकर जो H plus ion दे। ऐसे अम्ल जो पूर्णतः आयनित हो जाते हैं वो प्रबल अम्ल कहलाते हैं। जो पूर्णतः पानी में घुल डाले और पूर्णतः आयनित हो गए, कैसे? HCl जैसे, इसको पानी में डाले तो H plus और Cl लगभग पूरा आयनित हो जाता है ये पानी में, तो प्रबल अम्ल होता है। H N O three, H N O three पूर्णतः आयनित हो जाता है ये एन ओ थ्री माइनस, ठीक ये। और क्षार क्या होते हैं इनके अनुसार? जो जल के, जलीय विलयन में जो OH आयन दे, जो OH देंगे वो H plus अम्ल और OH क्या माइनस क्षार। जो जल में घुलकर H plus ion दे वो अम्ल, जो OH आयन दे वो क्षार। ये आर्हेनियस साहब कहते हैं। ठीक, आगे देखते हैं और क्या। जो अम्ल जलीय में बहुत कम आयनित होते हैं, कम आयनन होता है, डिसएसोसिएशन जो होता है उनका कम होता है, वो दुर्बल क्षार कहला, दुर्, सॉरी दुर्बल अम्ल कहलाते हैं। जैसे acetic acid, H three C O three, H two C O three, carbonic acid, ठीक, phosphoric acid H three P O four, ये। तो ये अपन आर्हेनियस साहब के अनुसार देख लिए अम्ल और क्षार क्या होते हैं। ठीक, फिर आगे देखते हैं अपन, इनकी सिंपल से समझ में आ, आ गया होगा कि इनकी सीमाएं क्या हैं। ये सिर्फ क्या है, जलीय सोल्यूशन के बारे में बात करते हैं, सिर्फ जलीय, और किसी में घोलोगे हम ना बता पाएंगे, हमको नहीं पता क्या है। सिर्फ जलीय की बात करते हैं, जलीय सोल्यूशन में ही बता पाएंगे कि H है, H plus दे दिया तो ये अम्ल है, OH दे दिया तो ये माइनस है, और कुछ में घोलो नहीं बता पा रहे वो। ठीक, फिर क्या है, ऐसे ऐसे भी कई परमाणु होते, कई यौगिक होते, कई तत्व होते हैं जो H plus और OH आयन दोनों नहीं दे पाते, उनके बारे में चर्चा नहीं की, उनके बारे में नहीं बता पाए कि वो क्या है, अम्ल है कि क्षार है, क्या है। ठीक है, तो वही है जो इसमें हाइड्रोक्सिल समूह होगा, H plus जिसमें होगा, सिर्फ उन्हीं का बता पाए इन्होंने, बाकी ये नहीं बता पाए कि अम्ल है कि क्षार है। ठीक, फिर आगे देखते हैं, फिर कौन आएगा, ब्रॉन्स्टेड और लॉरी आएंगे, वो बताएंगे कि जो आर्हेनियस साहब नहीं बता पाए वो हम बताएंगे। वो वो क्या कहते हैं, इस इस सिद्धांत के अनुसार अम्ल और क्षार की परिभाषा प्रोटॉन के आधार पर दी गई। इसमें बात वही है जो आर्हेनियस साहब ने बोली थी H plus ion, पर उन्होंने क्या कहा, वो प्रोटॉन है। प्रोटॉन तो था ही, क्यों? क्योंकि H plus के पास से क्या है, इलेक्ट्रॉन तो छुड़ा लिए, इसीलिए तो पॉजिटिव है, बेचारे के पास प्रोटॉन बस बचा है, तो इन्होंने H plus ion को प्रोटॉन कह दिया, प्रोटॉन के आधार पर दी, दिया इन्होंने। इनके अनुसार क्या है, अम्ल वो है जो प्रोटॉन दे दे, मतलब H plus ion दे दे। जैसे कैसे HCl अकेला, इसको पानी में घोलने जरूरत नहीं, H plus ion दे दे, H plus ion दे दिया तो ये अम्ल हो गया इनके अनुसार। ठीक, और HNO3 H plus ion दे दिया। ठीक, ये फिर और क्षार क्या है इनके अनुसार, जो भाई H plus ion जो दिया, प्रोटॉन जो दिया, जो प्रोटॉन निकाला अपने से वो अम्ल हो गया, और कोई निकला है प्रोटॉन तो कोई लेगा भी उसको, तो जो ले लेगा प्रोटॉन, जो अपने पास बुला लेगा H plus ion को, खींच लेगा प्रोटॉन को, वो कहला जाएगा क्षार। ठीक, तो इनके अनुसार क्या है, प्रोटॉन ग्राही, प्रोटॉन दाता अम्ल, और क्षार क्या है, प्रोटॉन ग्राही होता है। ठीक, according to this acid is proton donor, जो प्रोटॉन दे दे, और Base प्रोटॉन एक्सेप्टर, जो प्रोटॉन ले ले वो है Base, और Acid जो प्रोटॉन दे दे। ठीक, उदाहरण देखते हैं अपन इसका। इस इसमें अपन को जलीय विलयन की ज़रूरत नहीं है, दो दो तत्व, दो दो पदार्थ आपस में मिलाएंगे तब भी अपन को इसमें पता चल जाएगा क्या अम्ल है क्या क्षार है। देखते हैं कैसे, देखो NH3 NH3 की क्रिया किससे कराए अपन? HCl से। क्या हुआ, क्या हुआ? इसका H plus, ये अपना H अपना प्रोटॉन दे देगा किसको? NH3 को। तो ये क्या बनेगा? NH4 और प्लस Cl minus. ठीक, तो ये हो गया। तो इस परिभाषा के हिसाब से क्या हुआ, ये प्रोटॉन डोनर है, प्रोटॉन दिया है, प्रोटॉन डोनर क्या है? Acid है, तो ये अम्ल हो गया, ये अम्ल हो गया, ये Acid है इनके अनुसार। ठीक, NH3 क्या हो गया, इसने ले लिया प्रोटॉन, एक्सेप्टर है, तो ये क्षार हो गया, ये Base है, ये Base हो गया। तो ब्रॉन्स्टेड और लॉरी साहब ने ये अवधारणा प्रस्तुत की, बोले जलीय विलयन की जरूरत नहीं, हम ऐसे ही बता देंगे क्रिया करा के कि क्या अम्ल है क्या क्षार है। तो अम्ल क्या है, जो H plus ion या इलेक्ट प्रोटॉन अपना डोनेट कर दे, दे दे, और क्षार क्या है, जो ले ले। ठीक, ये होते हैं अम्ल और क्षार। ठीक, इससे एक चीज, एक अवधारणा और जुड़ी है, ये जब छोड़ दिया अपना प्रोटॉन, अपना H plus ion छोड़ दिया, अम्ल था, तो जब छोड़ देगा तो ये क्या बन जाएगा यहाँ, Base, है ना। तो ये क्या कहलाएगा इसका, संयुग्मी Cl minus, संयुग्मी क्षार। जो यहाँ अम्ल था वो इसका कॉन्जुगेट Base हो जाएगा, और जो यहाँ क्षार था वो कॉन्जुगेट या संयुग्मी अम्ल बन जाएगा, संयुग्मी अम्ल। मतलब क्या है, जो प्रोटॉन ले ले, मतलब संयुग्मी अम्ल क्या हो गए, जो प्लस में होंगे, प्लस वाला जो होगा, जो प्रोटॉन ले लिया होगा वो संयुग्मी अम्ल हो गया, और जो माइनस होगा वो संयुग्मी क्षार होगा। इसको अपन अच्छे से पढ़ेंगे, थोड़ा सा डिटेल में ध्यान देंगे, क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल आता है। इसमें पूछता है NH3 दे देगा, HCl दे देगा, CO2 दे देगा, अब पूछेगा इसका संयुग्मी अम्ल या संयुग्मी क्षार बताइए। ठीक, तो इसको अपन थोड़ा सा देखते हैं, डी थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आता है NH3 लिख देगा और आपसे बोलेगा कि इसका क्या है, संयुग्मी Acid या संयुग्मी, ए, संयुग्मी अम्ल या कॉन्जुगेट Acid इसका बताइए। तो कैसे निकलता है संयुग्मी, कैसे निकालेंगे? ये तो H plus, अगर आपको वो कॉन्सेप्ट याद हो कि एक प्रोटॉन ले लेगा और अपने ऊपर प्लस चढ़ा लेगा और अम्ल में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर नहीं याद रहता तो इस तरह आप निकालना सीख लीजिए, बहुत ही आसान है। एन एच थ्री है, अपन से क्या पूछ रहा है, कॉन्जुगेट Acid. यहाँ लिखिए कॉन्जुगेट Acid, प्रश्न चिन्ह का निशान लगा दीजिए। एक मिनट, यहाँ प्रश्न चिन्ह का निशान लगा दीजिए। अगर अपन से ये कंजुगेट Acid पूछ रहा है, इसका मतलब क्या है, ये यहाँ क्षार होगा, ठीक, ये क्षार होगा तब तो कंजुगेट Acid निकलेगा ना इसका। यहाँ क्षार होगा तब तो कंजुगेट Acid होगा। और क्या होता है, ब्रॉन्स्टेड और लॉरी साहब क्या कहते हैं, जो H plus ion ले ले वो क्षार है। अगर ये क्षार है तो H plus ion ले लेगा ये। जब H plus ion ले लेगा तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, NH4 positive में, ठीक। तो इसका कॉन्जुगेट Acid क्या निकल के आया, NH4 positive. एक और देखते हैं आगे, CO3 minus, CO3 minus, इसका अपन को संयुग्मी अम्ल बताना है। इसका संयुग्मी अम्ल क्या होगा, संयुग्मी, तो यहाँ क्वेश्चन का निशान लगाए और क्या लिखें, संयुग्मी, संयुग्मी अम्ल, संयुग्मी अम्ल बताइए। वो वाला कॉन्सेप्ट याद हो अगर, क्या H plus ion चढ़ाना है, अगर वो नहीं है याद, सबसे अच्छा कॉन्सेप्ट यही है, यहाँ संयुग्मी अम्ल लिखें। अगर ये अम्ल है तो यहाँ क्षार होगा, अगर क्षार होगा तो एक H plus ion ले लेगा, ये H plus ion ले लेगा तो जो इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं था वो आ जाएगा, तो CO3 में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक। फिर और देखते हैं इसका कॉन्जुगेट, अगर मान लीजिए Base पूछ रहा है, कॉन्जुगेट Base पूछ रहा है हमसे, कॉन्जुगेट Base बताइए, प्रश्न चिन्ह लगाए, Base अगर पूछ रहा है, यहाँ Base है तो ये नो डाउट अम्ल होगा, Acid होगा। Acid है तो क्या प्रोटॉन अपना दे देगा, प्रोटॉन दे देगा, एक एक प्रोटॉन अपना दे देगा और सी ओ थ्री, एक मिनट माफ़ करिएगा, ये एग्जाम्पल नहीं लेते अपन, अपन दूसरा लेते हैं H C O three, H S O three minus, इसका संयुग्मी क्षार कॉन्जुगेट Base, इसका कॉन्जुगेट Base अपन को निकालना है। तो अगर ये कॉन्जुगेट Base है तो ये नो डाउट क्या होगा, अम्ल होगा। अम्ल होगा तो अपना ये H plus ion क्या है, डोनेट कर देगा, चला चला जाएगा। तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एस ओ थ्री माइनस पहले से था, डबल माइनस में, ठीक। ये इसका कंजुगेट Acid और Base का कॉन्सेप्ट था, इसको याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक। अब आगे चलते हैं अपन, अब देखते हैं लुईस साहब क्या बोलते हैं। लुईस साहब की क्या डेफिनेशन है, क्या अवधारणा है अम्ल को और क्षार को लेके। तो इनके अनुसार क्या है, इन, उन्होंने प्रोटॉन के बारे में बात की थी। एक ने H plus ion बोला, बोला कि जलीय सोल्यूशन में जो H दे दे वो अम्ल है। एक ने बोला नहीं, जो क्या है जलीय सोल्यूशन से मतलब नहीं, जो प्रोटॉन दे दे अपना वो क्या है, जो प्रोटॉन दे दे वो है अम्ल। अब ये क्या बोलते हैं, ये इलेक्ट्रॉन के ऊपर आते हैं, ये इलेक्ट्रॉन पे बोलते हैं। इनकी धारणा जो है इलेक्ट्रॉन पे आधारित है। इनके अनुसार क्या है, क्षार वे स्पीसीज हैं जो कम से कम एक इलेक्ट्रॉन युग्म क्या दे दे अपना, क्षार, क्षार इलेक्ट्रॉन युग्म दे दे, डोनर है, ठीक। जो अपना इलेक्ट्रॉन युग्म डोनेट कर दे, दे दे, वो क्या है, क्षार है, ठीक। और अम्ल क्या है, वो है जो एक इलेक्ट्रॉन युग्म कम से कम ग्रहण कर ले, इलेक्ट्रॉन अगर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर ले, एक्सेप्ट कर ले तो वो क्या है, Acid है। A A accept acid, electron accept acid, A A, ठीक। और वो जो इलेक्ट्रॉन दे दे, डोनर है जो, वो क्या है, क्षार है। ओके, देखते हैं इसके कुछ उदाहरण। इसका उदाहरण सबसे अच्छा अपन को जो देखने को मिलता है लुईस अम्ल और क्षार से। इस बार पूछा था, एक क्वेश्चन आया था एमपीपीएससी में अभी हाल ही में जो हुआ 2020 वाले में, कि इनमें से कौन सा संयुग्मी, क्या इनमें से कौन सा संयुग्मी सॉरी माफ़ करिएगा, हाँ क्वेश्चन था निम्न में से कौन सा लुईस क्षार है। लुईस क्षार के बारे में वो पूछा था कि इनमें से कौन सा लुईस क्षार है। तो इसका लुईस क्षार, लुईस के एग्जाम्पल अगर अपन देखें तो इलेक्ट्रॉन युग्म जो क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा वो Acid है, जो इलेक्ट्रॉन युग्म डोनेट करेगा वो Base है। तो यहाँ देखते हैं अपन सबसे अच्छा उदाहरण जो अपना निकल के आता है इसमें वो है N H three, N H three plus B F three, B F three. इसके पास इलेक्ट्रॉन है दो, दो इलेक्ट्रॉन है भाई, पांच होते हैं इसके अष्टक में बाहर, तो तीन जोड़ लिया है, दो इलेक्ट्रॉन बचे हैं। तो क्या होगा, ये अपना इलेक्ट्रॉन किसको डोनेट कर देगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा बी एफ थ्री को, और सहसंयोजक बंध बना लेंगे दोनों, एन और बी सहसंयोजक बंध बना के आपस में जुड़ जाएंगे और लवण बना लेंगे, सॉल्ट बना लेंगे। ठीक, ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। इलेक्ट्रॉन अपना दे दिया तो ये क्या हो गया, डोनर है तो क्षार है, ये इलेक्ट्रॉन ले लिया तो बी एफ थ्री अम्ल हो गया। ठीक, ये याद रखिएगा। एक लुईस अम्ल और क्षार में कुछ अपन एग्जाम्पल देख लेते हैं कि क्या क्या लुईस अम्ल होंगे और क्या क्या लुईस क्षार होंगे। तो लुईस लुईस अम्ल क्या है, लुईस अम्ल कौन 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 से कहलाएंगे, जिनका अष्टक पूर्ण नहीं होगा, अष्टक पूर्ण नहीं होगा तो इलेक्ट्रॉन लेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, ठीक, तो वो अम्ल कहलाएंगे। तो अष्टक जिनका पूरा नहीं है, अष्टक अपूर्ण है, अपूर्ण अष्टक है, ठीक, वो क्या कहलाएंगे, लुईस अम्ल कहलाएंगे। और क्या है देखते हैं, जो जो क्या है, जितने भी धन आयन होंगे, जितने भी धन आयन होंगे, धन आयन, धन आयन वाले जितने भी यौगिक होंगे या तत्व होंगे वो क्या है, लुईस अम्ल कहलाएंगे। जैसे सी ए प्लस। ठीक, कुछ उदाहरण देख लेते हैं लुईस अम्ल के, उदाहरण देख लेते हैं B F three, P C L five, ठीक, पी सी एल फाइव, B C L three, ठीक, A L C L three, ठीक, A L C L three, B C L two, B E C L two, ठीक। अगर अपन थोड़ा सा ध्यान दें, गौर करें, तो ये जितने भी आपको ये दिख रहे होंगे पहले वाले, ये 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 अगर आवर्त सारणी में आप देखेंगे तो ये सभी पी ब्लॉक के तत्व हैं। जैसे देखें आवर्त सारणी में अगर अपन ये बोरान, ठीक, ये फास्फोरस, ये सब पी ब्लॉक के तत्व हैं। जितने भी यहाँ ये मिलके अगर अगर लुईस अम्ल अगर आपसे पूछा कुछ भी दिया हो तो आप ये ध्यान दीजिएगा कि है कहाँ का ये। अगर यहाँ से आपको रिलेटेड लगे तो तुरंत आप अम्ल मार दीजिएगा, ठीक। फिर देखते हैं लुईस क्षार क्या होते हैं। लुईस क्षार देखते हैं। क्षार, लुईस क्षार क्या है, क्या है? जितने भी ऋण आयन वाले होंगे, ऋण आयन जितने भी होंगे वो लुईस क्षार कहलाएंगे, ठीक। और जिनके पास इलेक्ट्रॉन युग्म होगा, इलेक्ट्रॉन युग्म होगा, ठीक, वो लुईस क्षार कहलाएंगे। सी ए ओ इस बार ये आया था, ये लिखा हुआ था, पूछा था कि लुईस क्षार क्या है, तो अपन को इसमें सी ए ओ में निशान मार देना था और बता देना था कि ये लुईस क्षार हैं। जितने भी क्षार बनेंगे वो अगर आवर्त सारणी में अपन देखें तो वो यहाँ से बनेंगे। ये सी ए ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा, एम जी ओ, ठीक, बी, ये सब क्या है, अधिकतर क्षारी धातुएं और क्षारी मृदा धातुओं से मिलकर लुईस क्षार बनेंगे।
लुईस अम्ल में एक दो एग्जाम्पल और देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अम्ल में CO2 बार बार पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा जाता है कि CO2 क्या है, अम्ल है कि क्षार है, लुईस अम्ल है कि लुईस क्षार है, तो ये लुईस अम्ल है। ठीक, SO2, SO2, SN Cl2, SN Cl2, ठीक, PF3, PF3, SiCl4, ठीक, ये SiF4, ये याद रखिएगा, ये अम्ल हैं और ये क्षार हैं, जिनके पास ऋण आयन हो या इलेक्ट्रॉन युग्म हो। क्या होता है, जो क्षारीय धातुएं होती हैं या क्षारीय मृदा धातुएं होती हैं, इनके बाहर क्या है, इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, इनके अष्टक में बाहर एकाकी इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, युग्म रहता है, तो इसलिए ये क्या है, लुईस क्या है, बेस बनाते हैं। और जो पी ब्लॉक के हैं देखेंगे आप, एस आई हो गया है ना, एस एन हो गया, ये सब क्या है, मिलके क्या बनाते हैं, लुईस अम्ल बनाते हैं। और क्षारीय धातु, इनका नाम ही है क्षारीय धातु, क्षारीय मृदा धातु है, मिलके क्षार ही बनाएंगी, तो ये ध्यान देंगे। तो ये था अपना अम्ल और क्षार से जुड़ी हुई अवधारणाएं क्या क्या था, ध्यान से पढ़िएगा वो चैप्टर, वहाँ से आता है। इलेक् कंजुगेट Acid Base से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वो ध्यान दीजिएगा, निशान निशान लगा के पूछ के कि भाई अगर तुम पूछ रहे हो तो क्या है, वहाँ लिख देंगे कंजुगेट Acid है कि कंजुगेट Base है, अगर ऐसा है तो यहाँ क्या होगा, अगर वो है तो इलेक्ट्रॉन लेगा कि छोड़ेगा, क्या करेगा, वो ध्यान से इस तरह स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करिएगा तो आसानी से वो मिल जाएगा अपन को। तो वहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना है, अभी पीएससी पूछा नहीं है कंजुगेट Acid Base, तो वो ध्यान दीजिएगा। चलिए फिर अग-, अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।